हेलो दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल m.a rasoyi में। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी एकदम चटपटा और बहुत ही खस्ता और कम समय में बनने वाले प्याज के नाश्ते की रेसिपी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही में बेल आइकन के बटन को भी प्रेस करें ताकि हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए हम बनाना शुरू कर लेते हैं। तो मुझे बनाने के लिए जी मैंने लिया है, दो आलू लिए हैं, आलू मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं। तो आलूओं को पहले हमें छीलना है और छील के अच्छे से हमें वॉश कर लिया है। और वॉश करने के बाद हमें इस तरीके से हमें छोटे छोटे से हमें पीस हमें कट कर लेना है। इस रेसिपी को बनाने के लिए हमें कच्चे आलू का ही इस्तेमाल करना है। अब लिया है मैंने एक प्याज ली है मीडियम साइज़ की, जो प्याज को भी हमें छील के हमें पहले वॉश करके वो अच्छे से से हमें वॉश करना है। और इसे कि हमें मोटे मोटे से हमें पीस हमें कट कर लेना है। बस इतना इतना ही हमें कट कर लेना है। एक ही प्याज को हमें चाहिए और दो आलू। तो आलू प्याज को मैंने कट कर लिया है। तो हम लेंगे एक मिक्सी जार लेंगे। मिक्सी जार में हमें इनको आलू को और प्याज को हमें ऐड कर लेना है। तो मिक्सी जार में मैंने आलू और प्याज को ऐड कर लिया है। साथ ही में हम ऐड करेंगे एक चम्मच सौंफ। सौंफ जो साबुत वाली सौंफ है, जो इससे फ्लेवर तो अच्छा आता ही, नाश्ते का टेस्ट भी बढ़ जाता है। एक इंच लिया मैंने अदरक का टुकड़ा ली है और आठ से दस ली है मैंने जी हरी मिर्च ली है। तीखा आप अपने हिसाब से कर लें, कम ज़्यादा। और इसका हमें अच्छे से पीसना है, पानी का यूज हमें बिल्कुल भी नहीं करना है। तो आप देख सकते हैं मैंने अच्छे से इसे पीस लिया है। तो ऐसे हमें एक, एक बाउल में हम ऐड कर लेना है। पानी का यूज मैंने बिल्कुल भी नहीं किया है। और साथ ही में हम ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक ऐड कर लेना है हमें। अब एक चम्मच लेंगे हम जी अजवाइन लेना है, तो अजवाइन को भी हम ऐड कर लेते हैं। एक चम्मच लेंगे हल्दी पाउडर, ये भी ऐड कर लेते हैं। एक चम्मच लेंगे हम जी कसूरी मेथी। कसूरी मेथी से जो टेस्ट है और फ्लेवर है बहुत ही बढ़िया आता है, तो ये भी ऐड कर लेना है हमें। और साथ में लिया है मैंने जो दो चम्मच ली है जिस वाइट वाली तिल ली है, ये ऐड कर लेते हैं। और दो चम्मच ऑयल ऐड कर लेना है। इससे जो हमारा नाश्ता है तो बहुत ही खस्ता नाश्ता बनेगा। तो हमें दो चम्मच ऑयल हल्का गर्म करके ही ऐड करना है। और हरा धनिया को भी ऐड कर लेते हैं। और बढ़िया से सबको अच्छे से हमें मिला लेना है ताकि जो मसाले हैं और जो हमने जो भी चीज़ें ऐड की हैं आप उसमें सब अच्छे से मिल जाएं। तो अच्छे से हमें इनको सबको अच्छे से मिला लेना है। जैसे ही अच्छे से हमारा जो सब मिल जाएगा तो हमें लेना है गेहूं का आटा, जिससे हम नॉर्मल रोटियां बनाते हैं, पर डे में यूज करते हैं, तो वो ही हमें आटा लेना है। तो इसमें हमें क्या करना है, पानी का यूज हमें बिल्कुल भी नहीं करना है और इसमें हमें मिला लेना है और अच्छे से हमें सख्त आटा लगाना है। जिस तरीके से हम रोटियों का आटा लगाते हैं उससे हमें थोड़ा हल्का सख्त ही लगाना है, तभी जो हमारा नाश्ता है बढ़िया से अच्छा खस्ता और क्रिस्पी नाश्ता हमारा बनके तैयार होगा। तो हमें बढ़िया से अच्छे से हमें आटा हमें लगाना है, पानी का यूज हमें बिल्कुल भी नहीं करना है। तो आप देख सकते हैं आटा को मैंने लगा लिया है, पानी का यूज बिल्कुल भी नहीं किया है। अब इसे हमें पाँच मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देते हैं। पाँच मिनट हो चुके हैं तो हमारा जो आटा है बढ़िया से अच्छे से सेट हो गया है। तो थोड़ा सा और इसे हम मस लेंगे, हाथों में थोड़ा सा ऑयल लगा लें, थोड़ा सा और दो से चार पाँच सेकंड के लिए अच्छे से आप मसल लें ताकि हमारा जो आटा अच्छा सा चिकना हो जाए, हमारा नाश्ता भी अच्छे से बने। तो अब इसके हमें क्या करना है, हमें एक बड़ी सी लोई बना लेनी है। आप चाहो तो छोटी सी भी लोई बना के इस नाश्ते को तैयार कर सकते हो, पर क्या है जो इस तरीके से बड़ी सी लोई बनाने से क्या होता है, बड़ा जाए एक साथ में साथ सारे नाश्ते का खूब सारे नाश्ते बन जाते हैं, तो ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है। थोड़ा सा ऑयल लगा लेते हैं लोई के ऊपर, थोड़ा सा लगाएंगे बेलन के ऊपर ताकि चिपके नहीं। और बढ़िया से हमें बड़ी सी रोटी हमें बेल लेनी है, ना हमें ज़्यादा पतली बेलनी है ना ज़्यादा मोटी बेलनी है। तो आप देख सकते हैं बस इस तरीके से हमें रोटी को हमें बेल लेना है, ना ज़्यादा पतला है ना ज़्यादा मोटी है। तो अब इसको हमें क्या करना है, इसे हमें इस तरीके से हमें बेलना है ना है। अब जो मैंने एक ढक्कन लिया है, इसे हम आप चाहो तो कटोरी या गिलास से कुछ से भी काट सकते हो, पर मेरे पास जी एक डब्बे का ढक्कन था तो इससे हमें काट लेना है इस तरीके से। इस तरीके से काटने से क्या होता है, हमारा नाश्ता है बनने में टाइम भी नहीं लगता है और जब झटपट से हमारा जो नाश्ता है बन के तैयार हो जाता है और एक साथ में चार से पाँच नाश्ता हमारा बन जाता है। और अगर आप एक भी नाश्ता बनाना चाहते हैं तो छोटे छोटे लोई से लेके इन्हें भी आप बना सकते हैं। जो इस तरह आटा है उसे हमें निकाल लेना है। आप इस नाश्ते को आप हल्की फुल्की भूख में भी बना सकते हो या कहीं सफ़र में भी जा रहे हैं तो भी आप बना सकते हो, जो लंबे समय तक ख़राब भी नहीं होता है। तो आप इस नाश्ते को एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो देखिए हमें इस तरीके से हमें सारे नाश्ते को हमें बना लेना है, बहुत ही झटपट बन जाता है। और जो एक्स्ट्रा आटा है उसे हमें निकाल लेना है। और इसी तरह से जो आटा हमारा बचा है उसका नाश्ता भी हम बना लेते हैं। तो मैंने सारे नाश्ते को आप देख सकते हैं बना लिया है, बहुत ही झटपट बन गया है। अब साथ ही में रखा है मैंने ऑयल गर्म होने के लिए, जैसे अच्छे से ऑयल अच्छे से गर्म हो जाए तो अब गैस की फ्लेम को करेंगे हम मीडियम। और मीडियम आंच में हमें जितने भी एक बार में कढ़ाई में आ जाए हम उसमें हमें इसमें ऐड कर लेना है। वो ऐड करने के बाद बढ़िया से दोनों साइड से अच्छे से उलटते पुलटते हुए हमें सेकना है ताकि अच्छे से क्रिस्पी भी हो सके हमारा नाश्ता और बढ़िया से सिक भी सके अंदर तक। और गैस की फ्लेम को आप ध्यान रखें, आप स्लो ही रखिएगा। जब सेंकते समय पहले आप अच्छे से एक बार अच्छे से गर्म कर लें और बाद में स्लो करके ही नाश्ते को सेंकिएगा, तभी जो नाश्ता है बहुत ही खस्ता बनता है। तो दोनों साइड से उलटते पुलटते हुए हमें दोनों साइड से बढ़िया सा कलर आने तक हमें इस नाश्ते को हमें सेंकना है। ज़्यादा समय भी नहीं लगता, बहुत ही झटपट हमारा जो नाश्ता है बन के तैयार हो जाता है। तो बढ़िया से हमें दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन आने तक अच्छे से सेंकना है। देख सकते हैं कितना बढ़िया कलर आया है। तो इसी तरह से मैंने देखिए सारे नाश्ते को सेंक लिया है। तो आप इसे एंजॉय करिएगा, लिख लीजिए। बहुत ही झटपट हमारा जो प्याज का नाश्ता है बनके तैयार है। तो एक बार ज़रूर ट्राई करें। ट्राई करके कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताएं कि मेरा वीडियो आपको कैसा लगा। अगर वीडियो ज़रा सा ही पसंद आया हो तो दोस्तों फैमिली वालों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं इसी तरह के एक और वीडियो।